Police school of investigation garden headquarter Karachi में एक रोजा तरबियती वर्कशॉप बाउनवान विमेन एंड चाइल्ड ट्रैफिकिंग का इनेकाद किया गया। इस वर्कशॉप के ट्रेनर्स का पैनल मोहतरम शायान मलिक, सदर save our child Pakistan, Miss Sara Javed, deputy secretary fisheries Sindh, Miss Mishal Ashraf, psychologist Miss Maria Tariq Chaudhry, advocate barrister Zahra, advocate high court of Sindh Karachi, Miss Ayesha Kaseri psychologist पर मुश्तमिल था। कराची रेंज के उनतीस पुलिस अफसरान मर्द खवातीन ने इस कोर्स में शिरकत की। शुरका को उन्वान की निस्बत से तरबियत दी गई, जिसमें रिपोर्ट और एफ आई आर का इंदराज, दीगर महकमों से राबता और तआवुन, पुलिस तफ्तीश का तरीक़ाकार और अदालत में trafficking in person T I P act दो हज़ार अठारह के तहत चालान दाखिल करने के मराहिल का तफसीली तरीक़ाकार पढ़ाया गया।
चाइल्ड ट्रैफिकिंग और इस पर काफ़ी सारा कुछ हमने लर्निंग भी की है और अपना जो पर्सनल एक्सपीरियंस है मैंने इसमें वो भी काफ़ी शेयर किया है। Human Trafficking जो है बड़ा सेंसिटिव इस तरह से है कि ये इस इसमें बहुत सारे माफिया काम कर रहे होते हैं और इसका जो तरीक़ेकार ये होता है कि ये एक इंसान को दूसरी किसी दूसरे मुल्क में या किसी दूसरी जगह पर उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ लेकर जाना।
साइकोलॉजिस्ट्स हैं जो आते हैं इस ट्रेनिंग का हिस्सा बनने के लिए और आपको पता है आज मेंटल हेल्थ डे भी है तो हम आ, कोशिश करते हैं कि हर एस्पेक्ट को कवर करें बिकॉज़ पुलिस ऑफिसर्स काफ़ी उनके ऊपर काफ़ी एक प्रेशर होता है स्ट्रेन होता है किस तरह वो ख़ुद को भी हेल्थ अपनी हेल्थ को संभालें और एक एम्पथी के साथ बच्चों को ट्रीट करें।
आज की इस ट्रेनिंग की वजह से मुझे लगता है कि जो भी हमारे पुलिस अफसरान हैं उनके लिए अपने आप को इस बात पे एक्सेप्ट करना कि हाँ हम भी कभी परेशान हो सकते हैं। हम माना कि हम मुहाफ़िज़ हैं लेकिन कभी कभी एक मुहाफ़िज़ ज़ख्मी भी होता है कभी कभी एक मुहाफ़िज़ उदास भी होता है परेशान भी होता है।
सो आज हम यहाँ पे ट्रेनिंग के लिए मौजूद थे training related to women and child trafficking और इसके ऊपर हमने मेंटल हेल्थ से रिलेटेड बहुत ज़्यादा बात करी। uh, इस ट्रेनिंग देने का जो मेन मकसद है वो ये है कि हम पुलिस ऑफिसर्स को मेंटल हेल्थ के बारे में बता सकें, हम उन विक्टम्स की मेंटल हेल्थ के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा काम कर सकें और पुलिस ऑफिसर्स जो हैं वो बहुत एफिशिएंट तरीके से अपने केसेस को लेकर चल सकें लाइक हाउ टू एम्फसाइज या हम जो क्लाइंट हमारे पास रोते हुए आ रहा है तो उसके पीछे क्या इश्यूज़ हो सकते हैं या उसके क्या ट्रिगरिंग पॉइंट हैं या हम उसको फौरी तौर पर साइकोलॉजिकल फर्स्ट एड क्या दे सकते हैं।
वुमेन ट्रैफिकिंग की बात करते हैं, मेंटल हेल्थ अवेयरनेस की बात करते हैं, उसके तहत आज बहुत तफसील से बात हुई, बातचीत हुई, सिखाया गया। हमारे जो पुलिस के मेम्बरान हैं, जो हमारे अफसरान हैं, उनको भी एक एक तरीके से समझाया गया कि कौन से सेक्शंस के अंडर हम चाइल्ड ट्रैफिकिंग, हम चाइल्ड वुमेन ट्रैफिकिंग के ख़िलाफ़ एक मुहिम चला सकते हैं।
और उसमें बताया है कौन कौन से कवानीन हैं जो हम लोग लगाते हैं एफ़ I R launch करते हुए क्या क्या चीज़ें ध्यान में रखनी चाहिए और क्या कानून कहता है 2018 का एक्ट है उसको हमने अच्छे से एक्सप्लेन किया तो अच्छा अच्छा सेशन रहा ओवरऑल।
ज़ियाउल्लाह साहब की मेहनत अगेन वक्तन फ़वक्तन इस तरह के कोर्सेज़ कराते रहते हैं जिससे अवेयरनेस होती है और इंशाल्लाह आगे भी करते रहेंगे। As a governing governing body member I fully support this. Thank you.
जी, आज का जो सेशन था वो बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक था वुमेन ट्रैफिकिंग सेव our children का। और uh, मुझे बड़ी खुशी है कि जो ये पुलिस ट्रेनिंग एकेडमी है एक तो इन्होंने हमेशा से हर इम्पोर्टेंट और प्रैक्टिकल सब्जेक्ट को एड्रेस किया है। और ये जो सब्जेक्ट है ये एक जेन्युइन प्रॉब्लम है हमारी सोसाइटी के अंदर जो उन्होंने अप्रोच किया है। और पुलिस ऑफिसर्स को एक सिस्टमेटिक ट्रेनिंग ऑफ़र करना कि इस सूरत हाल के अंदर उन्होंने किस तरह रियल सिचुएशन को एनालाइज करना है, स्ट्रैटेजाइज करना है और उसको कॉम्बैट करना है, उसकी ट्रेनिंग जो है वो उन्होंने दी है।
आज के सेशन के हवाले से अगर मैं आपको बताऊं तो सेव आवर चिल्ड्रन के इदारे के साथ आज एक वुमेन एंड चिल्ड्रन ट्रैफिकिंग के ऊपर एक सेशन हुआ, जिसमें बहुत एलेबरेट लोगों को असलियत बताई गई कि बिहाइंड द कर्टन क्या क्या चीज़ें हो रही हैं इस माशरे के अंदर, जिसको जिसकी अवेयरनेस क्रिएट करना और उसको टैकल कैसे करना है हमारे फ्रॉम अ पुलिस पर्सपेक्टिव। तो ये I think ये बहुत अच्छा मूव है और इसको एड्रेस करना, ये चीज़ पीछे पर्दे में बहुत अरसे से डिस्कस हो रही थी।
और उसको मुलजिम को कैफ़र किरदार तक पहुंचाने में और कोर्ट में केस चलाने तक की ट्रेनिंग हमें दी गई है यहाँ पर। और हमारी चूँकि मैं इंचार्ज डब्ल्यू सी पी सी हूँ और हमारी वुमेन एंड चाइल्ड प्रोटेक्शन के हवाले से भी इसमें हमें काफ़ी मदद मिली है और ये काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रही है।
शुरका ने इस ट्रेनिंग वर्कशॉप की अहमियत और अफादियत को बहुत सराहा और अपनी रोजमर्रा की पुलिस कार्रवाइयों के लिए काफी मददगार करार दिया। गवर्निंग बॉडी मेंबर्स ने भी इस वर्कशॉप की अहमियत और अफादियत को सराहा और इसे पुलिस अफसरान की तरबियत के लिए इंतहाई अहम करार दिया। तकरीब के आखिर में शुरका में जनाब जावेद अकबर रियाज और गवर्निंग बॉडी मेंबरान ने सर्टिफिकेट तकसीम किए।